हेलो प्यारे बच्चों मैं सुनिल भाटि स्वागत करता हूँ आपके अपने मैत की गिलास में जहां हम कर रहे हैं प्रीविएस यह कुश्चन और आप हमारा साथ दे रहे हैं अपनी कॉप्य पैंसिल लेकर है ना इसी अम्मीद के साथ कि आप अपनी कॉप्य पैंसिल लेकर स साथ के साथ कुष्चनों को सौल कर रहे हैं हम इस वीडियो को आगे बढ़ा आते हैं और कुछ अच्छे कुष्चन अच्छी ट्रिकों के साथ करेंगे तब तक आप लाइक और सेर कर दीजिए फटा-फट लाइक के बटन दबाएए ज़्यादा से ज़्यादा से share कीजिए और जो भी चीजे समझ में ना हैं या कोई problem हो वो सब आप किसमें comment section में हमसे पूछ सकते हैं साथ के साथ हम live class भी लेके आएंगे live class में आप जो भी query हो वो सारी query हमसे पूछ सकते हैं तो बने रही है हमारे साथ और करते रहे है अपनी practice math की जो जिससे कि आपका math एक अच्छी स्थिती में हो और ज्यादा से ज्यादा आपके marks आएं तो लेते हैं सबसे पहला question आज की वीडियो का पहला question एक धनरासी पांच वर्स में चक्रवर्दी ब्याज पर स्वयम का तीन गुना हो जाती है तो कितने वर्सों में है स्वयम का 81 गुना हो जाएगी तो करेंगे बच्छो कुछ ने कर दिया होगा चक्रवर्दी ब्याज चक्रवर्दी ब्याज में पांच गुना अच्छा पांच वर्सों में तीन गुना तो चक्रवर्दी ब्याज में जितना गुना एक बार होता है उतना ही गुना हर बार होता रहता है कैसे मानेंगे हम कि पहले एक थी तो एक से कितनी हो गई तीन कितने वर्स में 5 तो 5 वर्स में 3 हो गई तो अब जो अगले 5 वर्स होंगे इसमें फिर से 3 गुनी हो जाएगे और 3 का 3 गुना कितना होता है 9 अब इससे अगले जो 5 वर्स होंगे इस 5 वर्स में फिर 3 गुना हो जाएगे तो कितनी हो जाएगे 9 का 3 गुणा 27 इससे अगले 5 वर्स में फिर से 3 गुणा हो जाएगी और 81 का 5 गुणा 27 का 5 गुणा होता है 81 हो गई 81 तो कितना हुई 5 15 15 15 20 ऐसे भी हमें डारेक्ट कर सकते हैं इसको जब आप प्रेक्टिस कर लोगे तो आपको पता होगा कि 3 की घाच 4 बराबर क्या होता है 81 हो होगे जब आपको चीने डारेक्ट बता होंगी लेकिन ये किसी फॉर्मूले की तरह नहीं रठना है क्योंकि फॉर्मूले की तरह रट होगे तो ट्रिक की तरह यानि रट होगे तो भूल जाओगे लेकिन आपको बिलुकुल बेस से याद होंगी जैसे ये बताया है कि जित किसने की गुणा हुई उतने ही वर्षों में फिर उतने ही गुणा होनी है तो आप आजा इनको कर पाऊगे तो इस चीज सम div वस्तू 350 में खरीता है और 400 में बेश देता है तो कितने कमा दिये जी 50 रुपे कमा दिये है ना कितने पर किरे मुल्ले पर हमेशा 350 पर परसेंट निकालने के लिए गुणा 100 यह जी तो कट गई साथ पांच एकम 5 पांच सकते और साथ से कटेगा तो कितनी बार कट जाएगा इसली बार है ना अब अगली बार से याद रखना है एक पर्टे साथ कोई धी हम परसेंट में लिखते तो 14 परिंट दो आठ परसेंट है ना इस तरह से आती है अब मुझे तो वैल्ली आथ थी तो मैंने डारेक्ट लिख दी है वैसे भी आप साथ से भाग देंगे सो में त साथ एकम साथ पहले फिर बचे कितने तीन फिर साथ चोग 28 और 14 आगया आपको किलियर हो गई वैल्ली आगे बढ़ते हैं बच्चों एक वस्तूपर 20 प्रितिसाथ की छूट देने के बाद एक व्यक्ति को 12 परसेंट का लाब होता है अंकित और क्रेम उल्ले कन पात ऐसी अब देखते हैं 20 की छूट है तो अंकित को 100 मान के 20 की छूट यानि 80 और 12 का लाब है तो इसको 100 मान के ये 112 अब ये वैल्ली बढ़ाते हैं यहाँ पर और ये वैल्ली बढ़ाते हैं यहाँ पर अब पूछा क्या है उसने हमसे अंकित और क्रे तो इसको छोड़ देंगे फि इन दोनों में देखें, 100 से 100 कट गया, तो कितना हो गया, 112 है अनुपाद 80, कट रहा है कि चीज़ी, 16 से कट रहा है, 16 पंजी और 16 सकते, तो कहां है option यह पहला है, 7 अनुपाद 5, तो चीज़े समझ में आई, MSCC कुशन फटा फट हो जाएंगे, तो यह तरीके समझ में आ रहे ह और अपने प्रैक्टिस भी जारी रखिए, आगे, एक वर्ग और एक आयत का छेत्रफल बराबर है, यह वर्ग क्या होता है, वर्ग का छेत्रफल होता है, A स्कुएर, और आयत का छेत्रफल होता है, L into B, यह दोलों बराबर है, आयत की लंबाई वर्ग की भुजा से 10 सेंट सेंटिमीटर अधिक और उसकी चौड़ाई वर्ग की भुजा से 6 सेंटिमीटर कम है, आयत का परिमाप ग्यात कीजिए, तो कैसे कर सकते हैं, आप चाहे तो इनको फटा-फट लिखके भी करेंगे, तब भी सॉल हो जाएगा, देखो वर्ग यह A स्कॉार है, L कितना दिया है 10 अधिक किस से? वर्ग की भुजा से, तो वर्ग की भुजा A है, A पिलस 10, और B कितना दिया है? चोड़ाई वर्ग की भुजा से 6 कम है, तो B माइनस 6, इसे लिखेंगे आगे तो कितना होगा? वर्ग की भुजा से, तो कितना होगा A? A और A की गुणा होगी तो A स्कॉार, 10 A, और असे लिखेंगे लेते हैं, 10 A, फिर इस A की इसमें गुणा होगी, तो माइनस के 6 A, और माइनस के 10 चिक के 60, ठीक है? तो यह होगा ही वैल्यू, अब यहाँ देखेंगे, A स्कॉार से A स्कॉार कट गया है, यह कितना होगा? 4 A, माइनस 60, बरावर 0, तो आप मुझे बताएंगे, तो 4 A बरावर क्या होगा है? 60, तो A बरावर कितना होगा है? 15, ठीक है? यह होगा है, तो A क्या होगा है? 15 पिलस 10, यानि 25, और एक 15 से 6 गई तो 9, अब हमसे क्या परिमाप, परिमाप क्या होता है? 2 L पिलस B, तो 2 इंटू 25 पिलस 9, 25 और 9 34 होते हैं, 34 दोनी 68, तो यह चीज़ समझे में आई, आसान थी, आसान नहीं थी, थोड़ा सा लें थी थी, लेकिन आप प्रेक्टिस करोगे तो यह चीज़ें और भी आसान हो जाएंगी, कैसे हो ज परिमाप दिये हैं, क्या दिये हैं बच्चों? परिमाप, परिमाप 2 L पिलस B होता है, यानि L पिलस B कितना हो जाएगा? 34 का आधा, यानि सत्रे, सत्रे, एक संख्या तो 10 जोड कर और एक 6 घटा कर, तो 10 और 6 जोड कर सत्रे तो नहीं आ सकता है, सत्रे को कुछ ऐसा लिखना है, जिन दोनों में, अंतर कितने का हो? एक 10 अधिक, एक 6 कम, तो यानि 16 का तो अंतर हो दोनों में, इतना तो नहीं आएगा? नहीं बन पाएगे, आगे देखते हैं 46, ये कितना है? 23, इसका आधा 23, इसे करेंगे? क्या इससे संख्या बन पाएगी? अच्छा, ये तरीके अ अपनाएंगे, तो भी कुश्ण हो जाएंगे, खिलाल आप इससे ही करेंगे, आगे देखते हैं एक और कुश्ण, एक रेलगाडी एक खंबे को 13 सेकंड में, और 210 मीटर लंबे प्लेटफर्म को 27 सेकंड में पार करती है, रेलगाडी की गति ग्यात की दिए, 13 सेकंड में त सब किसी प्लेटफर्म को पार करती है, तो जोनों जुड़ जाती है, यानि अपनी प्लस प्लेटफर्म, ये कितने में, 17 सेकंड में, तो मुझे बताओ, प्लेटफर्म कितने समय में पार किया होगा, तो प्लेटफर्म केवल केवल प्लेटफर्म वाली दूरी ते कर रही हो दूर ही है हमारी 210 और समय हमारा 14 सेकंड अब क्या से पूछा है किलो मीटर प्रति घंटा तो मीटर प्रति सेकंड में क्या करते हैं बच्छो मीटर प्रति सेकंड में 18 बटे 5 से गुणा करते हैं तो क्या आ जाता है किलो मीटर प्रति घंटा आ जाता है अब ये चीज याद र सब्सक्राइब दोनों सेकिंडों को आप घटा देंगे 27 में से तहें लगए 14 सेकिंड यानि 210 बटे 14 और इस्पीड निकल के आ जाएगी तो कर लेंगे ऐसे कुश्यन आप सभी आगे पांच वर्स पहले एक्स और य की आयोगा नुपात दो तीन था और पांच वर्स बात यहाँ नुपात तीन चार हो जाएगा तो एक्स की वर्तमान आयोग याद करनी है अच्छा जी कितना था हमारा दो नुपात तीन था यह था पांच वर्स पहले सपोज यहाँ पर कोई वर्तमान होगी है ना वर्तमान तो पांच वर्स पहले बैस समझना है अगली बार से तो यह सब लिखना आपको नहीं पड़ेगा जबाब को समझ में आ जाएगा अब कि अंतर आ गया और अंतर कितना आए एक एक पॉइंट का तो हमको पता लगा एक पॉइंट बढ़ाबर दस वर्स देखो यह भी एक पॉइंट बढ़ा यह गाए पांच वर्स पहले यह कितना था? दस की गुणा हो जाएगी तो यह 20 था और यह 30 था ठीक है? जब यह 20 थीस थ एक्स वाई तो एक्स की वैल्यू क्या हो गई 25 यह हो गया हमारा आंस्व है ठीक है बेहद आसान कुश्यन है दो पाइप एस और यू एक टंकी को 24 और 30 गंटे में भर सकते हैं यदि दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो पाइप यू कितने समय पश्यात बंद कर दिया जाए कि टंकी 16 गंटे में भर जाए देखते हैं बच्छो एस कितने समय में भरता है 24 में और यू कितने समय में भरता है 30 दोनों का एलसे में बताईए कितना है 120 एलसे में आएगा ये 5 ये 4 यानि कि S कितना करता है 5 और V कितना करता है U U करता है 4 चार काम अब क्या कह रहा है वो कि टंकी कितने समय में भरे 16 गंटे में और बंद किसको करे U को तो S तो चलेगा न पूरा S कितने समय में चलेगा S 16 गंटे चलेगा तो 16 गंटे में कितना काम करेगा 16 गंटे में पांच यानि कि 80 अब यदि 80 काम करेगा तो 6 कितना काम बचेगा 120 में से 80 माइनस कर देंगे 80 माइनस करें तो 6 कारे बचा हमारा 40 अब ये 40 किस से कराना है U से U से 40 करा unit तो 40 बटे 4 यानि कि 10 तो 10 गंटे बाद U 40 काम कर देगा 10 गंटे बाद U 40 काम कर देगा और उसको बंद कर दिया जाएगा बाकि 16 गंटे में ये 80 काम करेगा तो आप कांसर हो गया 10 गंटे तो चीज समझ में आईए आसान है फिर से समझ लीजिए 24-30 का LCM ले लिया 120 पाच और 4 पृति गंटे कारी आ गए S ने 16 16 गंटे में टंकी भरी है और S को बंद नहीं किया तो S ने 16 गंटे काम किया ना 16-85, 80 कारी है उसका हो गया 6 जो बचा 40 वो किसमे किया U ने 40 को करने में लगते हैं 10 गंटे तो आज के लिए यही इतने ही और हम अगली वीडियो में फिर करेंगे अगले कुश्यन कुछ अच्छे कुश्यन अच्छे ट्रिकों के साथ तब तक आप इसको लाइक कीजिए शेर कीजिए और अपने प्रैक्टिस जारी रखिए तो थैंक्यू वेरी मुच मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में